अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हमारे किचन में बन रहा है spicy crispy chicken burger. Spicy crispy chicken burger बनाने के लिए हमें तकरीबन ऐसे पतले पतले लंबे लंबे स्लाइस ले लेने हैं और ये हमने पानी लिया है तकरीबन तीन ग्लास और इसमें तकरीबन फोर टेबल स्पून विनेगर डालेंगे, वन टीस्पून नमक डालेंगे। नमक को हल कर लेंगे पानी में। नमक को हल करने के बाद अब हम इसमें अपना ये जो हमने बनाई थी ये इसके अंदर डाल देंगे और इसको रख देंगे तकरीबन दो घंटे के लिए। देखिए व्यूअर्स, हमारी चिकन को दो घंटे हो गए हैं। अब हम अपने चिकन को इसमें से निकाल के पानी में डाल देंगे। हमने ये दो कप मैदा लिया है, इसके अंदर हम डाल देंगे वन टेबल स्पून भर के लहसुन पाउडर और वन टेबल स्पून भर के ये लाल मिर्चों का पाउडर है। अब इसको आप मिक्स कर लें। अब हम एक पीस लेंगे अपना, इसको इसके अंदर अच्छी तरह लगा देंगे और फिर दोबारा आपने इसको पानी के अंदर डालना है और दोबारा इसको इसके अंदर लगा देना है। आपको इसको ऐसे करके यूँ झाड़ना है, तो झाड़ लें और इसको कर दें फ्राई। हमारे चिकन रेडी हो गया है। अब हम इसका सॉस तैयार कर लेते हैं। व्यूअर्स, बर्गर सॉस बनाने के लिए मैंने टू टेबल स्पून के टमाटो केचप लिया है, टू टेबल स्पून मैंने हॉट सॉस लिया है और मैंने one and half tablespoon mustard paste लिया है, हाफ टी स्पून मैंने नमक लिया है और वन कप भर के मैंने मायोनीज लिया है। अब सबसे पहले हम मायोनीज को इसके अंदर डाल देंगे। मायोनीज को डालने के बाद आप इसमें केचप भी डाल देंगे। केचप डालने के बाद हॉट सॉस इसमें डाल दें, हमारा मस्टर्ड पेस्ट और ये हमारा नमक। और इन सब चीज़ों को आप अच्छी तरह मिक्स कर लें। देखिए व्यूअर्स, हमारा बर्गर सॉस बनके तैयार है। अब हम अपने ही क्रिस्पी चिकन का मसाला बना लेते हैं स्पाइसी मसाला, क्योंकि हमें स्पाइसी बर्गर बनाना है। इस पर डाल स्पाइसी मिक्स मसाला बना रहे हैं, जिसके लिए हमने वन टीस्पून चिली फ्लेक्स लिए हैं, वन टीस्पून हमने पेपरिका पाउडर लिया है, वन टीस्पून मैंने ज़ीरा पाउडर लिया है, वन टीस्पून नमक लिया है और one one and half teaspoon मैंने वो लिया चिकन पाउडर और वन टीस्पून मैंने लहसुन का पाउडर लिया है और वन टीस्पून मैंने काली मिर्चों का पाउडर लिया है और वन टीस्पून आप इसके अंदर ऑनियन का पाउडर ऐड कर दीजिएगा। मेरे पास नहीं है तो मैं नहीं डाल रही, आपके पास है तो आप डाल लीजिएगा। अब इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे और इन सब चीज़ों को आप अच्छी तरह मिक्स कर लें। हमने जो अपनी ये चिकन बनाई है इसके ऊपर आप इस मसाले को आगे पीछे करके इसको अच्छी तरह लगा दें। देखिए व्यूअर्स, सबसे पहले हम इस पर मायोनीज डाल देंगे। मायोनीज डालने के बाद हम इसको अपने पूरे बन पे लगा लेंगे। चारों तरफ पे गोभी रख दें। हमारा चिकन का पीस के ऊपर आप रख दें सलाद पत्ता। व्यूअर्स, अब हम इस पे रखेंगे अपने चीज़ का पीस। हम डाल देंगे अपनी और बर्गर का सॉस जो हमने बनाया था और इसके ऊपर हम रख देंगे हमारा बन। देखिए व्यूअर्स, हमारा बर्गर तैयार हो गया है। अगर आपको मेरी इस बर्गर की रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और हाँ, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि मैंने ये रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की है, आपको कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।
क्या हो गया?